Serial kasam tere pyaar ki में तनुजा ठान लेती है कि वो मल्लिका और शेखर के अफेयर का सच ऋषि के सामने लाकर रहेगी। सीरियल kasam tere pyaar ki में चल रहा है हाई वोल्टेज ड्रामा। शो में इतने ट्विस्ट और टर्न की वजह से कहानी हो गई है काफी इंटरेस्टिंग। वेल, अभी तनुजा की फेक प्रेगनेंसी का ड्रामा खत्म हुआ है, जहां ऋषि को पता चलता है कि तनुजा प्रेग्नेंट नहीं है और अब शुरू हो गया है एक अलग ही ड्रामा। सीरियल में तनुजा को पता चल गया है कि मल्लिका और शेखर का अफेयर चल रहा है और वो ये बात जानकर बहुत ही शॉक्ड हो जाती है। तनुजा सोचती है कि उसे ये बात सबको बतानी होगी जिससे सबको मल्लिका की सच्चाई का पता चल सके। लेकिन ऋषि का एक्सीडेंट हुआ है और अभी वो हॉस्पिटल में है। जी हाँ, ऋषि ने नशे की हालत में गाड़ी चलाई थी और उसका एक्सीडेंट हो गया था। अब तनुजा सोचती है कि पहले ऋषि ठीक होकर घर वापस आ जाए। उनके घर आने के बाद वो ऋषि को सारी बातें सच सच बता देंगी। लेकिन तब तक तनुजा सोचती है कि उसे मल्लिका के खिलाफ प्रूफ ढूंढना होगा। जी हाँ, ऋषि को मल्लिका का सच बताने के लिए तनुजा को उसके खिलाफ ढूंढना होगा बहुत सारा प्रूफ। वो इसलिए कि वो जो बात ऋषि को बताने वाली है वो झूठ बिल्कुल नहीं है। अब देखते हैं कि क्या तनुजा मल्लिका के खिलाफ प्रूफ ढूंढ पाएगी, क्या ऋषि तनुजा की बात पर विश्वास करेगा। ये सारी अपडेट्स जानने के लिए प्लीज सब्सक्राइब। ठान लेती है कि वो मल्लिका और शेखर के अफेयर का सच ऋषि के सामने लाकर रहेगी। सीरियल kasam tere pyaar ki में चल रहा है हाई वोल्टेज ड्रामा। शो में इतने ट्विस्ट और टर्न की वजह से कहानी हो गई है काफी इंटरेस्टिंग। वेल, अभी तनुजा की फेक प्रेगनेंसी का ड्रामा खत्म हुआ है, जहां ऋषि को पता चलता है कि तनुजा प्रेग्नेंट नहीं है और अब शुरू हो गया है एक अलग ही ड्रामा। सीरियल में तनुजा को पता चल गया है कि मल्लिका और शेखर का अफेयर चल रहा है और वो ये बात जानकर बहुत ही शॉक्ड हो जाती है। तनुजा सोचती है कि उसे ये बात सबको बतानी होगी जिससे सबको मल्लिका की सच्चाई का पता चल सके। लेकिन ऋषि का एक्सीडेंट हुआ है और अभी वो हॉस्पिटल में है। जी हाँ, ऋषि ने नशे की हालत में गाड़ी चलाई थी और उसका एक्सीडेंट हो गया था। अब तनुजा सोचती है कि पहले ऋषि ठीक होकर घर वापस आ जाए। उनके घर आने के बाद वो ऋषि को सारी बातें सच सच बता देंगी। लेकिन तब तक तनुजा सोचती है कि उसे मल्लिका के खिलाफ प्रूफ ढूंढना होगा। जी हाँ, ऋषि को मल्लिका का सच बताने के लिए तनुजा को उसके खिलाफ ढूंढना होगा बहुत सारा प्रूफ। वो इसलिए कि वो जो बात ऋषि को बताने वाली है वो झूठ बिल्कुल नहीं है। अब देखते हैं कि क्या तनुजा मल्लिका के खिलाफ प्रूफ ढूंढ पाएगी, क्या ऋषि तनुजा की बात पर विश्वास करेगा। ये सारी अपडेट्स जानने के लिए प्लीज सब्सक्राइब।